KKR और SRH का dream11 prediction देखेंगे ग्रैंड फिनाले ipl 2024 का। वीडियो को फुल देखना क्योंकि फुल एनर्जी से बेस्ट ग्रैंड लीग वीडियो आज आपके लिए लेके आया हूं। ग्रैंड लीग वीडियोस दोबारा नहीं आएंगी, ये वीडियो को स्किप मत करना। ये वीडियो आपकी आखिरी ग्रैंड लीग वीडियो होने वाली है जो आपको ipl की देखने को मिल रही है। कोलकाता सनराइजर्स में कौन जीतेगा कमेंट करके बता दे। एक चीज मैं बता दूं, हम तो जीतेंगे और बेहतरीन विनिंग करके आएंगे इस मैच में। ये आप देख रहे हो मेरी रेगुलर विनिंग्स, यहां डेढ़ लाख, यहां एक लाख, यहां दस हजार, यहां देख रहे हो रैंक वन टू थ्री फोर सब मेरी है। भाई ग्रैंड लीग में सारी रैंक्स अपनी क्यों आ रही हैं? क्योंकि हम कुछ डिफरेंट और लॉजिक से जाते हैं। बड़ी बड़ी बातें करने वाले तो बहुत ही हैं यूट्यूब पे, कुछ बड़ा काम भी तो करके जाए। एक काम करते हैं, बोल्ड प्रेडिक्शन तो देखेंगे ही, पहले मैं आपको लेके चलता हूं फटाफट से लास्ट मैच में हमारी कैसी ड्रीम टीम के कितने क्लोज गई थी, क्यों ग्रैंड लीग आई थी FORECAST परिवार में, उसके ऊपर। क्वालिफायर वन में देखोगे भाई क्या कॉम्बिनेशन बने थे हमारे, क्या बात करी थी आपसे बोल्ड प्रेडिक्शन में। स्टार्क करेंगे ट्रेविस हेड को आउट, अर्ली विकेट लेके जाएंगे। हैदराबाद के लिए त्रिपाठी भी रखे हमने टीम में। भाई पूरी दुनिया लेके गई थी ट्रेविस हेड को क्वालिफायर वन में, अभिषेक शर्मा को हम रिस्की गए थे भाई। वाइस कैप्टन जिसको किया था स्टार्क पूरा गेम बनाया था, बोल्ड प्रेडिक्शन ऑन सॉन्ग गई थी। आप नोटिस कर रहे हो सेम डिटो टीम थी मेरी, पिछली जाके वीडियो चेक कर लो, सेम डिटो टीम। दस प्लेयर ड्रीम टीम में आए हैं, वाइस कैप्टन स्टार्क है, कैप्टन नारायण, कैप्टन स्टार्क कर दो, वाइस कैप्टन नारायण, ऑटोमेटिकली आपकी रैंक और ऊपर चले जाएगी। सिर्फ इसमें आपको एक चेंज करना था, नीतीश रेड्डी की जगह आपको ले रहे थे वेंकटेश अय्यर, आपकी फुल ड्रीम टीम तैयार थी, ग्यारह के ग्यारह प्लेयर ड्रीम टीम वाले, और उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा इधर उधर कर दो। स्टार्क तो वैसे ही बेस्ट प्लेयर रहे थे उस मैच में। भाई कैसे नहीं ग्रैंड लीग लेके आ सकते थे, FORECAST परिवार के काफी मेंबर्स ने ग्रैंड लीग विन करी है इस मैच में, और आज भी वही कोशिश करेंगे। ग्रैंड फिनाले में नौ नहीं ग्यारह टीम्स दिखाने वाला हूं और बोल्ड प्रेडिक्शन के साथ ही स्टार्ट करने वाला हूं, तो तुरंत बोल्ड प्रेडिक्शन पे चलते हैं। अब चलिए फटाफट से बोल्ड प्रेडिक्शन को स्टडी करते हैं दोस्तों। यहां पे आपने देखा पिछला मैच जो था उसमें स्टार्क किंग बने थे, लेकिन वो भाई मैच था अहमदाबाद में जहां स्विंग थी। ये ग्राउंड चेन्नई में है, चेपॉक में, एम ए चिदम्बरम में, जहां पे हमेशा स्पिन भारी पड़ती है। तो मैंने पहला जो पॉइंट आपके लिए लिखा है देख के चलना, गुरबाज, ट्रेविस हेड, नारायण, अभिषेक, ये चारों जो हैं ओपनर्स हैं, इनमें से एटलीस्ट दो फ्लॉप होंगे, तीस के अंदर दो बंदे पक्का आउट होंगे जो मुझे लगता है। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं। वरुण चक्रवर्ती मेरे हिसाब से इस मैच में सबसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिफरेंस मेकर बनेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट। स्पिन का बहुत क्रूशल रोल मुझे इस मैच में दिख रहा है। टोटल मुझे लगता है मैच में चौदह विकेट तो जाएंगे ही दोस्तों, चौदह विकेट से ज्यादा भी जा सकते हैं। स्पिन और बॉलिंग गलोर स्पेशल ध्यान रखना। फाइनल मैचेस में अक्सर बड़े बल्लेबाज फेल होते हैं, एक प्रेशर होता है, बॉलर्स गेम में आते हैं। मजेदार मैच रहेगा, फाइनल मैच है, बॉलर्स पे खासा ध्यान रखना। पूरी ipl बल्लेबाजों ने डोमिनेट किया, लेकिन प्लेऑफ्स देख लो गेंदबाज डोमिनेट कर रहे हैं। ठीक है, स्टार्क मेरे हिसाब से यहां पे उतनी स्विंग नहीं पाएंगे, मानता हूं स्टार्क के नाम में ही स्टार है और वो स्टार बॉलर है भी, विकेट ले जाए कोई बड़ी बात नहीं है, ले सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट को स्विंग नहीं मिली पिछले मैच में, लेकिन तीन विकेट ले गए, बट पर्सनली मुझे नहीं लगता स्टार्क उतना इंपैक्ट करेंगे जितना पिछले मैच में किया था। बाकी एडन मार्करम, सुंदर और अनुकूल सुधांकर है, जो भी खेलता है गेम चेंजर होगा। सुंदर क्योंकि सामने ऑफ स्पिनर है, सिमिलर रीजन यहाँ पे मार्करम भी ऑफ स्पिनर है। ये जो दोनों स्पिनर्स है ना, ऑफ स्पिनर जो सामने के कोलकाता के, चार लेफ्ट हैंडर्स के सामने उतरेंगे। सुनील नारायण सुनील नारायण के बाद रिंकू सिंह भी हैं लेफ्ट हैंडर, नीतीश राणा भी हैं, और बीच में वेंकटेश अय्यर को कैसे भूल रहे हो? इतने सारे लेफ्ट हैंडर के चक्कर में ऑफ स्पिनर माकरेम और सुंदर गेम बना सकते हैं। रिंकू सिंह जैसे खिलाड़ी, इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स है यार, तो ये होंगे गेम चेंजर। वही लेफ्ट आर्म स्पिनर, याद है लास्ट मैच में सनराइजर्स के शबाज और अभिषेक इस ग्राउंड पे जहां जडेजा क्यों छाते हैं चेन्नई में, क्योंकि भाई यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट लेफ्ट आर्म स्पिन है। तो अनुकूल अगर आए वैभव अरोड़ा की जगह, ये भी कूल काम कर सकते हैं सीधा सनराइजर्स के आगे। ध्यान रख के चलना, ये मैं कोई भी प्लेयर की एंट्री हो रही है तो विद रीजन समझा रहा हूं क्यों इंपॉर्टेंट है। अब ड्रीम टीम्स देखेंगे, दो इन्होंने मैच इस साल खेले हैं, एक हुआ था तेईस मार्च को, एक तो क्वालिफायर वन ही था, दोनों की ड्रीम टीम्स देखेंगे। लेकिन मेरे भाई एक चीज समझ के चलना, ये मैच में अहमदाबाद नहीं चेन्नई का ग्राउंड है। ये वाला जो मैच था अहमदाबाद में हुआ है, ये वाला मैच जो हुआ है कोलकाता में। पहले एक काम करते हैं, ये वाला मैच स्टडी करते हैं। ये मैच थ्री था इस ipl का, क्वालिफायर वन पे बाद में आएंगे। जो मैच नंबर थ्री हुआ था दोस्तों, उसमें आपको देखने को मिले थे नॉर्मल बैटर्स आए थे टीम में, दोनों विकेट कीपर आए थे। सॉल्ट तो अब है नहीं अवेलेबल, सॉल्ट को छोड़ देते हैं। रसल और क्लासेन, इन दोनों का बड़ा नॉक आया था दोस्तों, रसल और हेनरी क्लासन का सबसे बड़ा नॉक आया था, और बॉलिंग के चार प्लेयर्स आए थे, वो आप देख सकते हो, ठीक है। इस मैच में रमनदीप सिंह ने भी पैंतीस मारे थे, रसल क्लासेन ने गेम बनाया था। सबसे इंटरेस्टिंग मैच ये वाला था, आपको याद होगी हमारे दस प्लेयर ड्रीम टीम में शामिल थे, सिर्फ जो प्लेयर शामिल नहीं थे वो वेंकटेश अय्यर थे। स्टार्ट में आप देखोगे यहाँ पे स्टार्क ने काम तमाम कर दिया था, सनराइजर्स के सब ओपनर्स को भी आउट किया, ऑफकोर्स एक ओपनर को इन्होंने आउट किया, वैभव ने आउट किया। देन गेम में और भी बॉलर्स आए, स्टार्क तो छाए, सारे टॉप ऑर्डर को लेके गए। देन त्रिपाठी की नॉक आई थी और किसी की सनराइजर्स से अच्छी नॉक नहीं थी क्लासेन त्रिपाठी के अलावा। आठ प्लेयर KKR के दिख रहे हैं, जिसमें दोनों अय्यर्स भी आए थे, स्टार्क और श्रेयस अय्यर सीवीसी बने थे, यानी कि आपको बस सीवीसी रोटेट करना था, श्रेयस अय्यर को वाइस कैप्टन करना था, बाकी वेंकटेश अय्यर की कमी थी, बाकी फुल ड्रीम टीम थी हमारी। इतना क्लोज भाई, मैच के एक दिन पहले वीडियो बना रहा हूं, ये वीडियो तो आपको मैच डे पे मिल रही है, ये एक दिन पहले वीडियो बनाई और फिर भी इतनी एक्यूरेसी पाई। टॉस के टाइम आप देख रहे हो किसकी पहले बॉलिंग है किसकी बैटिंग, मैंने तो आपको उससे पहले ही सब कुछ दे दिया था, एक आधा चेंज करके ग्रैंड लीग ला सकते थे आप। तो ये ड्रीम टीम्स आपने देख लिया, आपने समझ लिया। हम आज की बात करने जाएंगे, लेकिन टेलीग्राम पे आप नहीं आए तो मेरे साथ कैसे छाएंगे, क्योंकि आने वाला है वर्ल्ड कप, जहां पे हमें काफी ज्यादा अच्छा करना है। वर्ल्ड कप से पहले टेलीग्राम में आ जाओ, पांच लाख तीस हजार लोग ऐसे ही नहीं जुड़े भाई, जुड़े हैं क्योंकि वो ऑनेस्टी की वैल्यू करते हैं, वो ऐसी जगह आना चाहते हैं जहां सीखने को मिलता है। मानता हूं कुछ ज्यादा लोग वहां जाना पसंद करते हैं जहां शॉर्टकट उन्हें लगता है एकदम से वो एक करोड़ जीत जाएंगे, ऐसा नहीं होता। हम एजुकेटेड हैं, एजुकेटेड की तरह बात करेंगे और बेस्ट कोशिश करेंगे आपको इन्फॉर्मेशन देने की। टेलीग्राम का link video description top comment में है। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इन्फॉर्मेशन वैसे ही दूंगा जैसे आपको हमेशा देता आया हूं वर्ल्ड कप में भी बेस्ट टॉप क्लास। तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें। दोस्तों कोलकाता की लाइनअप कुछ ऐसी रह रही है, इस लाइनअप के आधार पर मेरी टीम्स बनने वाली हैं ग्रैंड लीग की। सिमिलरली सनराइजर्स की जो टीम है कुछ ऐसी रह रही है, इसी के आधार पर मेरी बनने वाली है टीम्स, ठीक है, ध्यान रख के चलना।
अब आज के जो ग्रैंड लीग कैप्टन है Travis Head, Pat Cummins, Heinrich Klaasen, ये तीन बेस्ट ऑप्शन लग रहे हैं सनराइजर से। In particular Heinrich Klaasen, Pat Cummins, Sunil Narine, Andre Russell और यहाँ ऐड कर लो वरुण चक्रवर्ती को, ये बेस्ट सीवीसी ऑप्शंस आपके हो जाएंगे। डिफरेंशियल्स में रिंकू सिंह, मिचेल स्टार्क का मैंने लास्ट मैच में जिक्र किया था, अब वो डिफरेंशियल नहीं रहे, अब वो काफी लोग लेंगे। ये मैंने लास्ट मैच में जिक्र किया था जब इन दोनों टीम्स का मैच था। मार्करम, भुवनेश्वर और राहुल त्रिपाठी। राहुल त्रिपाठी का सिलेक्शन अभी भी कम है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में देख लो फॉर्म भी दिखाई है। और एडन मार्करम क्योंकि सामने इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम में। बाकी आज फिर से यार ये ऑफर है, पांच टीम्स मेगा कॉन्टेस्ट में एक रुपए में लगा सकते हो, आखिरी मौका ipl में। ipl मैच 74 ग्रैंड फिनाले, पांच टीम पांच रुपए में आपको मिल रही है, एक रुपए की एक टीम। आप अभी जाके My11Circle का जो link video description top comment में डाउनलोड कर लो और ये ऑफर लगा के अच्छी विनिंग कर सकते हो। मैं आपके लिए दोस्तों आज ग्यारह कॉम्बिनेशन लेके आया हूं, तो आइए उसको डिस्कस करते हैं। पहला है कोलकाता स्पिन वेब। भाई ड्यू आएगी तो बात अलग है, ड्यू नहीं आएगी तो स्पिन बहुत इंपॉर्टेंट बनेगी। पिछला मैच में ड्यू नहीं आई थी इसी मैदान पे, वो मैच हुआ था सनराइजर्स राजस्थान का। सनराइजर्स के बॉलर्स देखे थे, शहबाज अहमद, अभिषेक, उनकी स्पिन कोई पढ़ ही नहीं पा रहा था, जो कि normally Abhishek Sharma part time डालते हैं, ज्यादा वो नहीं करते। वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट बन गए थे कि नटराजन को पूरे चार ओवर उनके घर पे नहीं मिले। तो समझ सकते हो कितना स्पिन फैक्टर रहा था। कुछ वैसा ही अगर रहा, मैंने कैप्टनसी दी है नारायण और वरुण चक्रवर्ती को। सनराइजर्स ने जो लास्ट टाइम राजस्थान के सामने किया, कोलकाता वो वो करती है सनराइजर्स के आगे, ऐसा कॉम्बिनेशन चमक सकता है। मार्करम खुद स्पिन डाल सकते हैं, अभिषेक भी डाल सकते हैं। बढ़िया मैंने विकेट कीपर रखे हैं क्योंकि कैचेस स्टंपिंग में आ सकते हैं। नटराजन और Pat Cummins with the ball मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, लेकिन टोटल ये कोलकाता के स्पिन फेवर में है। Spin to win for Kolkata Knight Riders का कॉम्बिनेशन है ये दोस्तों। एंड्रे रसल और राणा, रसल राणा कॉम्बिनेशन है, दोनों ने अच्छा किया है। मैं कहूंगा कि रसल जो फर्स्ट ड्रीम टीम के कैप्टन बने थे जब इन दोनों टीम्स का मैच हुआ था, विद द बैट भी काम आ सकते हैं, विद द बॉल भी स्लोअर वंस अच्छी कर सकते हैं। चेपॉक पे इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। एम ए चिदम्बरम चेपॉक चेन्नई में आके ज्यादा लोगों का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, रसल का रिकॉर्ड अच्छा है। हर्षित राणा आपको डेथ में बॉलिंग दे सकते हैं। क्या किया पिछले मैच में इसी ग्राउंड पे सनराइजर्स के आगे, पहले बॉलिंग आवेश की आई थी राजस्थान की टीम की, संदीप दो विकेट, बोल्ट तीन विकेट, आवेश तीन विकेट, पेसर्स चले थे पहली इनिंग्स में, तो वही काम किया। सेकंड इनिंग्स में स्पिनर गेम में आए थे, तो यहाँ पे मैंने उसके लिए देखो आपको रेकमेंड कर देता हूँ, यहाँ पे आप मार्करम को ट्राई कर लो। मैंने देखो अभिषेक शर्मा को रखा है, लेकिन ना लॉजिक क्या है, इनके सामने इतने लेफ्ट हैंडर बैटर हैं कि शायद उतनी इनको बॉलिंग ही ना मिले, शबाज को और अभिषेक को। आप मार्करम को ट्राई कर सकते हो, इफ यू वांट शबाज आप उनको कर सकते हो, कुछ नहीं पता इतने लेफ्ट हैंडर्स के सामने इनकी ऑफ स्पिन आ जाए। क्योंकि मैं कोलकाता फेवर में गया हूं, I have gone for a Kolkata win. Narine और यहाँ पे श्रेयस अय्यर को रखा हूं। गुरबाज चाहते हो गुरबाज को रख सकते हो, बट I am hoping कि पैट कमिंस नटराजन में से गुरबाज को कोई आउट कर दे, जैसे लास्ट मैच में भी आपको पता है गुरबाज थोड़ी सी स्टार्ट लेके आउट हो गए थे। अब यहां पे देखो, ये तो भाई वेस्ट इंडीज के ड्रीम प्लेयर हैं जो कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए ipl में हमेशा से छाए हैं, रसल और नारायण। राणा चक्रवर्ती को भी रखा है, स्टार्क को नहीं रखा। स्टार्क को जहां नहीं रखा वहां ट्रेविस हेड और शर्मा जी हैं, यहाँ पे भी तो स्टार्क नहीं है ना, ट्रेविस हेड शर्मा जी, यहाँ ट्रेविस हेड शर्मा जी, साथ में मार्करम को भी डाल दिया क्योंकि उनकी ऑफ ब्रेक भी आ सकती है। बाकी आप देख रहे हो अगेन ये कोलकाता के फेवर में है, जिसमें वेस्ट इंडीज के डुओ नारायण रसल जी ने इस ipl में भी बेहतरीन प्रदर्शन किया, इन पर्टिकुलर नारायण ने दोनों को बैक किया। रसल ने लास्ट टाइम जब इन दोनों टीम्स का मैच हुआ था तेईस मार्च को, लास्ट मैच में तो इनकी बल्लेबाजी नहीं आई, उससे पिछला वाला जो तेईस मार्च को मैच था बेस्ट इन्होंने इनिंग्स खेली थी, इसीलिए बैक किया है। इस ipl का इनका टॉप स्कोर सनराइजर्स के आगे ही आया है। देन यार ये देखो सिंपल कॉम्बिनेशन है, बेस्ट बैटर और बॉलर सनराइजर्स के फेवर में देख रहे हैं। Klaasen by far best batter रहे हैं इस बार सनराइजर्स के। मान तो रन में आपको ट्रेविस हेड दिखे हैं ज्यादा, मानता हूं अभिषेक शर्मा ने काम किया, बट क्लासेन ने अपनी ना क्लास दिखाई, और क्लासेन जब चलते हैं ना इंपैक्ट इनिंग्स आती है, तेज खेलते हैं, विकेट कीपिंग का भी एडवांटेज है। और ये स्लोइस्ट ट्रैक है, ये कोई बहुत हैदराबाद का ट्रैक जैसा नहीं है जहां चौके छक्कों की बरसात कर दे ट्रेविस हेड। तो मैंने यहाँ पे क्लासेन को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टनसी कमिंस को दिया है। इसमें मैंने उनादकट को भी रखा क्योंकि भाई ये स्लोअर ट्रैक है, यहाँ पे स्लोअर वंस चलती हैं। यदि सनराइजर्स की पहले बॉलिंग आ जाए उनादकट बड़े इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, ठीक है, सेकंड इनिंग्स में भी बन सकते हैं, इसीलिए बैक किया। भुवनेश्वर को रखा तो गुरबाज की विकेट उनसे आ जाए, ये उम्मीद मानी है। नारायण आउट हो जाए तो भी दिक्कत नहीं है, बॉलिंग भी तो करते हैं ऐसे सरफेस पे, बट ये टोटल सनराइजर्स के फेवर में है जहां उनके बेस्ट बॉलर पैट कमिंस और बेस्ट बैटर हेनरिक क्लासन को बैक किया, जो मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट है। आपके अकॉर्डिंग हो सकता है ट्रेविस हेड और नटराजन हो, उनको भी आप कर सकते हो। वो मैंने यहाँ पे किया opener plus death bowler. Again Bhuvneshwar है तो मैंने यहाँ पे ड्रॉप किया गुरबाज को, बट ट्रेविस हेड और नटराजन का कॉम्बिनेशन है, या क्लासन कमिंस या हेड और नटराजन। पर्टिकुलरली मुझसे पूछोगे तो आई थिंक ट्रेविस हेड आज फिर से फेल हो सकते हैं, बट ट्रेविस हेड का लास्ट मैच में आपने देखा थोड़ा सूझबूझ से भी खेले थे, बट बड़ा स्कोर नहीं कर पाए थे, पिच उतनी अच्छी नहीं लगी उनको। हैदराबाद की फास्ट पेस्ड विकेट की उनको आदत थी, जहां वो बिरयानी की तरह चौके छक्के, मसाला बिरयानी होती है ना, वैसे मसाले से बैट से शॉट लगाते थे। मसालेदार शॉट तो वहां लगा दिए, लेकिन चेन्नई में तो दिक्कत आ रही है। तो उसी कॉम्बिनेशन को रिस्की मान रहा हूं, लेकिन आपको बता रहा हूं अगर आपको ट्रेविस को ट्राई करना है तो किस तरीके कर सकते हो, ओपनर डेथ बॉलर कर सकते हो। देन ये, ये मेरा फेवरेट है बेस्ट ऑफ मार्करम, जहां मार्करम को कैप्टनसी दी है, नारायण को वाइस कैप्टनसी। ऐसे ही कॉम्बिनेशन एक बॉलिंग गलोर में भी बनाया है, आप भी बना सकते हो, क्योंकि भाई कुछ नहीं पता मार्करम आपको ऑफ स्पिन से ओवर दे जाए कोलकाता के लेफ्ट हैंडर्स के आगे। नोटिस करोगे तो कोई कोलकाता का लेफ्ट हैंडर नहीं लिया, ना रिंकू लिए ना वेंकटेश अय्यर, सिर्फ नारायण को रखा है क्योंकि वो बॉलिंग भी करते हैं, नीतीश राणा को भी नहीं रखा। तो इनको आउट भी करना है मार्करम को, विद द बैट काम आ सकते हैं। नारायण को वीसी किया है। अगेन मेरी टीम में स्टार्क है, स्टार्क है तो भाई कोई ओपनर तो सनराइजर्स से ड्रॉप होगा बिल्कुल, ट्रेविस हेड भी ड्रॉप है, अभिषेक शर्मा भी। तो कहानी कुछ लास्ट मैच जैसी ही, लेकिन इसमें मार्करम को गेम बचानी है। स्टार्क ने अर्ली दो विकेट ली, लास्ट टाइम तो मार्करम थे नहीं, लेकिन मार्करम को फिर बड़ी इनिंग्स भी खेलनी है, बॉलिंग से भी काम आ सकते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन भी हमने देख ली है। नाउ स्पिन टू विन, भाई ये ग्राउंड पे बॉलिंग और अभी दिखाऊंगा, मेरे को लग रहा है आज कुछ बॉलर ज्यादा गेम में आएंगे। तो मैंने क्या किया, vice captain Markram, captain Narayan, जो पिछले में था उसका उल्टा कर दिया, स्पिन टू विन अगेन है, दोनों को सीवीसी बैक किया है। अगेन आप देख रहे हो इसमें अच्छे खासे बैटर है, जहां स्टार्क को नहीं रखा वहां ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा को रख लिया, क्योंकि एक चीज मैंने नोटिस करी थी, स्टार्ट में बल्लेबाजी करना आसान है, एक बार गेंद पुरानी हो जाती है छह आठ ओवर के बाद बल्लेबाजी करना मुश्किल है, इसलिए टॉप ऑर्डर के ब-, मैंने प्लेयर्स बैक किए और उसके बाद मैंने बॉलिंग पे गेम खेला है मार्करम और नारायण पे। मार्करम विद द बैट भी ऑलवेज कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। देन आप पास दोस्तों चक्रवर्ती, राणा, नटराजन, कमिंस है, जो दोनों अपनी टीम्स के बेस्ट मुझे लग रहे हैं बॉलर्स आज के मैच में। इनफैक्ट पहली प्रेफरेंस मेरी इनको है। अब स्टार्क भी आउट कर सकते हैं, बट क्योंकि मैंने ओपनर्स को बैक किया ट्रेविस हेड अभिषेक को, स्टार्क को नहीं रखा। यहां आपको देखने को मिल रहे हैं ऑजी पेसर्स।
स्टार्क और कमिंस को सीवीसी किया। भाई स्टार्क को अगर वीसी किया है लास्ट मैच की तरह फिर से ओपनर्स को ड्रॉप किया है, फिर से अभिषेक शर्मा हेड नहीं है, वन डाउन आने वाले त्रिपाठी है, मार्करम है, क्लासेन को भी रखा है। लेकिन दोस्तों Pat Cummins with the bat भी कंट्रीब्यूट करते हैं ऐसी केस में जहां विकेटें जा रही है। लास्ट टाइम भी इन्होंने कंट्रीब्यूट किया था हेड टू हेड में, और बॉलिंग भी है इनकी। तो यहाँ पे इतना आसान नहीं है स्कोर करना, 160 170 भी डिफेंड हो सकता है। आपने पिछले मैच में देखा इन्होंने 170 का स्कोर और डिफेंड किया राजस्थान के सामने। तो पैट कमिंस नटराजन को इसलिए रखा है और पैट कमिंस से एटलीस्ट दो से तीन विकेट मांगी है, तभी कैप्टन किया है। दोनों ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स को सीवीसी किया है। ये है पावर डुओ, जैसा ड्रीम टीम आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिला था तेईस मार्च का, कैप्टन उसमें रसल थे, वाइस कैप्टन क्लासेन, ऑलमोस्ट वैसा ही कॉम्बिनेशन है, दोनों को सीवीसी किया, पावर हिटर्स रखे। सच बताऊं तो भाई ये मुश्किल है होना, क्योंकि ये चेन्नई का ग्राउंड है ना कोलकाता का ईडन गार्डन जहां चौके छक्के लगते हैं ना हैदराबाद। हैविंग सेड that, क्योंकि फाइनल की विकेट है, मे बी एक फ्रेश विकेट हो, एक बेहतर विकेट हो, तो दोनों को ट्राई किया। ओपनर्स भी यहाँ पे रखे हैं मैंने ट्रेविस हेड, क्योंकि भाई मैंने अभिषेक शर्मा को नहीं रखा लेकिन ट्रेविस हेड को रखा है, क्योंकि मुझे लगता है शायद से स्टार्क के जो है ना प्लेयर, स्टार्क ने कई बार हेड को आउट किया है including last match, but Head को पता है ये चीज और हेड संभाल के निकल के शायद कुछ बड़ा करें, इस वजह से ट्राई किया। और सीवीसी नहीं किया, मे बी पावर प्ले तक पच्चीस तीस कर जाए, इट्स इनफ फॉर मी, ताकि वो ड्रीम टीम में आ जाए। बाकी ये कॉम्बिनेशन में भी बॉलर ज्यादा है। आज बॉलर्स पे पीयूष भाई बहुत खेल रहे हो, भुवनेश्वर को रखा है, फिर कुछ तो ड्रॉप किया होगा, बिल्कुल भुवनेश्वर को रखा तो गुरबाज को ड्रॉप किया है। तो ये दोनों पावर हिटर्स का कॉम्बो था। अब पर्सनली मेरे फेवरेट कॉम्बिनेशन जिनके आधार पर मैं आज काफी खेलूंगा, ये कॉम्बिनेशन आप ऑलरेडी देख रहे हो, मार्करम नारायण मैंने कई बार किया है, फिर से कर रहा हूं। आप क्या कर सकते हो, मार्करम के साथ आप वरुण को भी कर सकते हो, वरुण चक्रवर्ती को। भाई इसमें मैं अच्छे खासे बॉलर्स के लिए गया हूं। अगेन स्टार्क हैं, वही लॉजिक है, Travis Head, Abhishek Sharma, miss Tripathi को रखा है, मार्करम को कैप्टनसी बड़ा स्कोर करे। देन अगेन बॉलिंग गलोर, यानी सात बॉलिंग ऑप्शंस है इसमें। नीतीश रेड्डी शायद बॉलिंग ना करें, बट क्योंकि दोनों विकेट कीपर जो है ना वो कैचेस स्टंप में आ सकते हैं, इसलिए दोनों को रखा। और टॉप ऑर्डर के जो प्लेयर है गुरबाज नारायण, और इवन यहाँ पे आप देखोगे कोलकाता के ओपनर्स रखे हैं, दूसरी टीम के नहीं रखे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बोल्ड प्रेडिक्शन दिया एटलीस्ट दो बंदे फेल होंगे, तो मैं दो से ज़्यादा ओपनर्स रखना नहीं चाह रहा। एक आधे में रखना है तो रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। रीजन क्या है ना, स्टार्ट में बैट करनी ईजी है, ऐसा नहीं है टोटल ईजी है, बट बेहतर विकेट नहीं हो रही है, विकेट खराब हो रही है थोड़े टाइम के बाद। लास्ट मैच राजस्थान का देख लो, जायसवाल आउट, बाकी सब पीछे ढेर हो गए। अब ये देखो बॉलिंग एलॉ टू, कमिंस और वरुण चक्रवर्ती को किया कैप्टन वाइस कैप्टन, स्टार्क को भी रखा है, नटराजन, हर्षित राणा, नारायण रसल, ये सब बॉलिंग कर सकते हैं। मार्करम कैन कंट्रीब्यूट, ये दोनों विकेट कीपर हैं, और त्रिपाठी वन डाउन आएंगे, अर्ली टाइम पे आएंगे, तो आई होप कि ये फिर से कुछ अच्छा खेल के जाए। फॉर्मर कोलकाता के खिलाड़ी हैं और इस ग्राउंड पे भी ठीक कर सकते हैं, जस्ट लाइक लास्ट मैच। मैंने भाई बहुत मेहनत से सारे कॉम्बिनेशन आपको समझाए इतने कम टाइम में, विदाउट वेस्टिंग टाइम। एक लाइक तो बनता है बॉस। ये ipl की मेरी आखिरी वीडियो थी इस ipl 2024 की, 74 मैचेस की वीडियो, सोचो 74, कम से कम पैंसठ मैच की ग्रैंड लीग वीडियो आई है, कम से कम बता रहा हूँ, ठीक है, 60 से ऊपर की आई है। तो आफ्टर 135 वीडियोस राउंड अबाउट, अगर आप अब लाइक नहीं करोगे तो कब करोगे? आगे वर्ल्ड कप है, उसमें भी सारे मैचेस मेरी कोशिश है आपके लिए कवर करूं, लेकिन उसके लिए आप सब्सक्राइब करके लाइक करें। अगली वीडियो में मिलने आऊंगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में। तब तक के लिए ध्यान रखिए, ipl में जिताइए अपनी टीम को और खुश रहिए, अपने परिवार का भी ध्यान रखिए। अगली वीडियो में मिलने आऊंगा।